अरे रामनवमी के जुलूस में पत्थरबाजी जारी बा, रामनवमी के जुलूस में पत्थरबाजी जारी बा, चचा भतीजा के जाता में पीस रहल बिहारी बा। अरे का बा बिहार में का बा, चोरी चकारी हिंसा अपहरण के सुगबुगाहट बा, हमरा त लागता भैया जंगल राज के आहट बा। अरे का बा, चच्चा के चरण में भतीजवा के चारों धाम बा, मरेला छपरा जरे नालंदा जरत सासाराम बा। अरे का बा बिहार में का बा, दस लाख नौकरी के वादा भइल रहे चुनाव में, एको बहाली निकलल ना लइका बाणे तनाव में। अरे का बा बिहार में का बा, आए दिन मजदूर मरेले जहरीली शराब से, कबले बेड़ा पार लगईबा गोलमोल जवाब से। अरे का बा बिहार में का बा, पंद्रह साल चच्चा रहले पंद्रह साल पप्पा, तबो न मिटल बेरोजगारी के ठप्पा। अरे रंगदारी बा रंगबाजी बा गारी बा मार बा गर्दा बा।
तो बिहार में का बा, और आज हमारे साथ है हमारे न्यूज रूम में नेहा सिंह राठौर, जो कि अपने अनोखे अंदाज और सत्ता से तीखे सवाल पूछने के लिए काफी प्रसिद्ध है। प्रसिद्ध लोक गायिका नेहा सिंह राठौर हमारे साथ है, जो किसी पहचान की मोहताज नहीं है। हमेशा बेरोजगारी से लेकर के हर एक पर गाने बनाती हैं सवाल। नेहा, कैसी हैं आप?
बहुत अच्छी हूँ और सबसे पहले तो मैं आपको बर्थडे विश कर देना चाहती हूँ। मुझे पता चला आपका बर्थडे है। Happy birthday to you Harshita.
Thank you so much Neha. तो सवाल सबसे पहले ये है कि बिहार में का बा दूसरा सीजन गा रही हैं आप, क्यों जरूरत पड़ी इस गाने की?
हम्म। हम्म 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 हम्म। देखिए अ, मैंने बहुत पहले से भी ये कहा हुआ है कि जब जब मुझे लगता है, चाहे वो बिहार हो, यूपी हो या फिर कोई भी राज्य हो या फिर कोई भी मुद्दा ऐसा हो जहाँ पे मुझे लगता है कि हाँ, यहाँ पे बोला जाना ज़रूरी है और अब ये ज़रूरी वक्त आ गया है जब मुझे ज़रूर बोलना चाहिए, तो मैं ज़रूर बोलती हूँ। जो अ, मैं अपनी प्रतिक्रिया ज़रूर देती हूँ। तो ये जो नालंदा में हुआ, जो सासाराम में हुआ, और ऐसा नहीं है कि ये कोई पहली बार हो गया, बिहार में ये सब कुछ होता रहता है। चाहे छपरा में अ, जहरीली शराब से जो मजदूर मर गए या फिर आए दिन जो स्टूडेंट मार खाते रहते हैं सड़कों पे, तो वो चीज़ों का एक लंबा लिस्ट बन गया था। अब लग रहा था कि नहीं, अब अब ये टाइम है कि अ, बात किया जाना चाहिए, चाहे वो दस लाख अ, अ, रोजगार देने की बात हो भतीजा जी की, तो वो कई दिनों से था। और अ, ऐसा नहीं है, मैं बेरोज़गारी, महंगाई वगैरह पे मैं लगातार लिखती भी रही हूँ, बिहार के लिए भी स्पेशली।
बिल्कुल बिल्कुल
लेकिन अभी लगा था कि मुझे हाँ, बिहार में का बा आना चाहिए, तो मैंने बिहार में का बा सीजन टू के
ठीक है। अभी बिहार में का बा, यूपी में का बा, तो यूपी में का बा जब सीजन टू आए तो नोटिस मिल गए।
हम्म हम्म
क्या बिहार में जब भी आप सरकार के खिलाफ गाती हैं बिहार में का बा, क्योंकि पिछले जो बिहार में का बा आया था वो तो काफी खतरनाक था और उससे भी खतरनाक इस बार बिहार में का बा पार्ट 2 आ चुका है, तो क्या बिहार में भी कभी आपको ऐसी दिक्कतें होती हैं, कभी कोई नोटिस किसी सरकार की तरफ से?
हम्म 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 हम्म
क्योंकि वो चाहे बीजेपी रहे सरकार में नीतीश के साथ या फिर आरजेडी, दोनों ही सरकार को आपने अच्छे से लपेटा है।
हम्म हम्म हम्म। देखिए हाँ, ये एकदम सही बात है कि यूपी में मुझे नोटिस मिला था और अ, एक महीने नहीं हुए होंगे, एक डेढ़ महीने हुए होंगे। बिहार में अब तक मुझे नोटिस वगैरह जैसी चीज़ें नहीं मिली हैं, ये बात है।
हम्म।
हाँ, लेकिन ये एक और भी बात है कि ऐसा नहीं है कि नोटिस नहीं मिला है तो बहुत मन से आपको सुन रहे हैं। मैं तो लगातार मैं इन लोगों के जो प्रवक्ता हैं अ, अ, मैं उन लोगों का इंटरव्यू भी मैं देख रही हूँ, वो ऐसे ऐसे पलटते हैं, है ना। उनको लग रहा है हाँ अरे वो बीचे BJP के साइड से गा रही है और क्या क्या तो सब बोल रहे थे आपस में। मैं कुछ डिबेट्स देख रही थी तो। और एक बार क्या हुआ था बिहार में आज से एक डेढ़ साल पहले, आप कह रही हैं कि नोटिस मिला नहीं मिला, नोटिस तो नहीं मिला पर हाँ और भी बहुत सारी चीज़ें होती रहती हैं। एक मंच पे
सोनपुर का ये मामला था या फिर किसी कार्यक्रम में आप गाना गाने गई थी?
हाँ हाँ हाँ, पटना का बा पटना की बात है ये।
पटना।
तो वहाँ पे 20 मिनट का मेरा, मैं ये बार बार जिक्र इसलिए करती हूँ क्योंकि लोगों को भी पता चलना चाहिए कि मेरे साथ किस तरह से व्यवहार रहता है इन लोगों का। मतलब सत्ता से सवाल पूछना इतना आसान भी नहीं है कि आप आंख में आंख डाल के सवाल भी कर रहे हो और सब कुछ आपका अच्छा भी चल रहा है, ऐसा नहीं होता है। तो उस मंच पे मुझे 20 मिनट का टाइम दिया गया और तीसरे चौथे मिनट में संचालक महोदय जो हैं वो इशारा करने लगे, उतरो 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 उतरो। मैंने कहा क्या हुआ? आगे बहुत सारा ऑडियंस है, मेरे हाथ में माइक है और वो पीछे से नीचे उतर कर उतरो उतरो कर रहे हैं। तो पता चला कि कोई वीवीआईपी जी आ गए आ, आ, आ गए हैं और मैं गाना गा रही थी शराबबंदी फेल हुआ कुछ ऐसे करके, क्योंकि मैं मैं तो वही गाऊंगी, वही है ही मेरे पास गाने के लिए। ऐसा थोड़ी है कि आपका मंच है तो मैं आपकी बात बोलने लग जाऊंगी। तो बड़ा उन लोगों को बुरा लगा और सच बात यह तीसरे चौथे मिनट में मुझे उतार ही दिया।
उतार दिया।
हाँ।
तो जनरली ऐसा देखा जाता है कि जब भी आप गाना गाती हैं तो बिहार में ऐसे कहा जाता है कि नेहा सिंह राठौर को, जैसे क्योंकि अब तो बीजेपी विपक्ष में आ चुकी है, तो अब ऐसा कहा जा रहा है कि ये विपक्ष का मोहरा है, विपक्ष का मोहरा बना करके उनसे इस तरीके के सवाल जवाब कराए जाते हैं या फिर गाना जाते हैं।
हम्म हम्म। हाँ हाँ हाँ। कराए जाते हैं। मैं छोटी बच्ची हूँ क्या <laughs> कि इसको मन किया तो वो करा लेगा, उसको मन किया तो बिल्कुल नहीं। मेरे पास अपना एक सोच है। मैं आज से ढाई तीन साल पहले, मेरी उम्र अभी पच्चीस साल है, पच्चीस प्लस की हूँ मैं, तो इतनी छोटी बच्ची मैं नहीं हूँ कि कोई जिसका जो मन करेगा बोलेगा चल बच्चा कान पकड़ के ये बोल तो वो बोलने लग जाऊंगी। तो वो नहीं है, मैं खुद सोचती हूँ, मैं मेरे गीत खुद लिखती हूँ, तो उस पर विचार करती हूँ कि मुझे क्या लिखना है, क्या बोलना है। और आज से हर्षिता ढाई तीन साल पहले जब मैंने गीत लिखने की शुरुआत की थी, तब से मेरा ये कॉन्सेप्ट बहुत क्लियर रहा है कि सवाल पूछे जाएंगे सरकारों से, विपक्ष से नहीं। अगर बीजेपी जहाँ विपक्ष में है तो मैं बीजेपी से सवाल कैसे कर सकती हूँ, है ना?
बिल्कुल बिल्कुल, अभी वो यूपी में।
हाँ, और यूपी में अगर मैं सवाल पूछती हूँ तो जाहिर सी बात है बीजेपी की सरकार है, तो मैं वहाँ पे चचा भतीजा से थोड़ी सवाल पूछ लूंगी, है ना? तो ये तो बड़ी ऑब्वियस सी बात है, लोगों को तो बिल्कुल दिमाग नहीं लगाने की जरूरत है कि बहुत कोई रॉकेट साइंस थोड़ी है इसको समझ लेना, कितना आसान है। जो विपक्ष में है कहीं ना कहीं हम उसके साथ ही खड़े हैं, क्योंकि हम
हमारे साथ हमारे और भी लोग हैं, ऋचा, आशीष, एक एक करके सवाल लेते हैं, फिर आगे हम सवालों का सिलसिला बढ़ाते हैं।
नेहा कहते हैं कि राजा अंधा हो जाए और सेवा धंधा हो जाए तो सरकारी कवयित्री की जरूरत पड़ती है। कुमार विश्वास की ये लाइन आपके लिए उन्होंने बधाई भी दी जब आपने बिहार पार्ट 2 गाया था।
तो ऐसे में क्या लगता है सरकारी कवि और असरकारी कवि, इन दोनों में कितना फासला है और क्या आपको कभी झेलना पड़ा कभी? क्योंकि कुमार विश्वास ने तो एकदम लाइन आपके लिए कह दी कि आप एक असरकारी कवि हैं और आपके जो, आपकी जो बातें होती हैं, आप जो लिखती हैं उसमें असर दिखता है और उसका असर होता भी है।
हम्म, हम्म। हम्म, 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 हम्म।
लेकिन कभी ऐसा लगा कि आपको कोई सरकारी टैग से बुला रहा है?
नहीं समझ पा रही हूँ मैं।
बिल्कुल क्लियर है कि सरकारी कवि होना और असरकारी कवि होना, दोनों का फासला आप कैसे देखती हैं?
हम्म, देखिए क्या है ना कि, अ, होता क्या है, सरकारी कवि और असरकारी कवि का अगर आप अंतर पूछ रही हैं तो मुझे नोटिस मिल जाता है, उन्हें बहुत कुछ मिल जाता है, मैं बस बोलना नहीं चाह रही हूँ।
नहीं, तो नेहा, नेहा, नेहा के कहने का, नेहा के लिखने का असर होता है, नेहा ये मानती है?
पता नहीं असर होता है कि नहीं होता है यार, ये मुझे नहीं पता। और असर वसर होने के लिए मैं नहीं ऐसा गा रही हूँ कि नहीं बहुत बड़ा मैं बदलाव कर दूंगी, मैं ये कर दूंगी, मैं वो कर दूंगी। मैं महज एक लोक गायिका हूँ, मैं बहुत छोटी सी अदनी सी लोक गायिका हूँ जो अपनी बात अपने तरीके से लिखती हूँ, कहती हूँ। और मेरे बात का क्या असर होगा, ये लोग तो मुझ पे ही दबाव बनाने के लिए मुझे ही नोटिस भेज देते हैं, तो ये, ये लोग मुझे क्या, क्या ही समझते हैं। बाकी सरकारी असर कार, कार, कारी की रही बात, तो देखिए मैं एक लोक गायिका हूँ और मैंने लोगों से वादा किया हुआ है कि लोक गायिका का असल, असल मतलब क्या होता है, लोक गायन का असल मतलब क्या होता है। वर्तमान में भोजपुरी का स्थिति तो आप देख ही रही हैं। इसके साथ ही बहुत सारी, मैं किसी का एक का नाम नहीं लूँगी, लेकिन बहुत सारी लोक गायिका, लोक गायक सो कॉल्ड मैं इसलिए कहती हूँ क्योंकि इन्होंने भोजपुरी की बोटियाँ नोची और इसके बाद सांसद विधायक बन गए और बात जा कर के फिर मेरा ही जवाब दिए फिरते हैं ये लोग। तो इन लोगों ने अ, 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 क्या बोलेंगे, ये सत्ता की चाटुकारिता करने वाली ये लोग हैं। इ- इन लोगों की जुबान से एक लाइन जनता के लिए नहीं आज तक निकला है, है ना। बहुत बड़े कवि हैं, बहुत बड़े लेखक हैं, तो कुछ दो लाइन जनता के लिए ही बोल दो यार, इसमें कुछ हो नहीं जाता है। फिर एक लड़की आती है जो सचमुच आपके मुद्दे उठाती है पूरे लॉजिक के साथ। मैं तो कहती हूँ मुझे ट्रोल करो भाई, लेकिन सही, सही लॉजिक के साथ ट्रोल करो, एक कारण मत छोड़ो, पूरा मेरी हिस्ट्री खंगाल दो।
हम्म।
ढाई तीन साल का जो मेरा करियर बहुत लंबा है भी नहीं, मेरा जीवन जो है वो यूट्यूब की एक छोटी सी दुनिया में आपको मेरी पूरी जर्नी दिख जाएगी, मैं कहाँ से शुरू करी हूँ, क्या कर रही हूँ, है ना। तो वहाँ पे जाओ और एक मौका भी मिल जाए मुझे ट्रोल करने का तो छोड़ना मत, करो मेरी आलोचना। मैं खुद भी आलोचना करती हूँ, मैं तो स्वागत करती हूँ, है ना, कि लोकतंत्र यही तो है यार, आप बोल सकते हो, आपको अच्छा नहीं लगा कुछ तो।
बिल्कुल।
तो मैं तो कहती हूँ बशर्ते आपके लॉजिक सही होने चाहिए। एक लड़की सवाल कर रही है और पूरी ईमानदारी से सवाल कर रही है, जहाँ पे बहुत सारा एक भीड़ है जो सचमुच सवाल करने से बच रहा है, पता नहीं किस बात का दबाव ले रहा है, तो उस टाइम पे एक लड़की सवाल कर रही है तो गलत क्या कर रही है। तो कभी आप नोटिस दे करके परेशान करते हो, कभी उसके इवेंट्स कैंसिल करा देते हो।
बिल्कुल। नहीं तो आपने जवाब दिया और जिस तरीके से पेशेंस रखा आपने वो तमाचा था। सवाल ये भी कि जब नीतीश कुमार सत्ता में थे उस समय बीजेपी के साथ, आज वो आरजेडी के साथ है, तेजस्वी के साथ है।
हम्म, हम्म।
जब बीजेपी के साथ अलायंस था तब आपने गाया था बिहार में का बा पार्ट 1, तब किरकिरी हुई थी।
हम्म, हम्म।
बीजेपी ने उस वक्त आपको जवाब भी दिया था बता के कि क्या-क्या है बिहार में।
हम्म। हम्म।
आज जब आप ते-, अ, नीतीश कुमार तेजस्वी के साथ हैं, फिर आपने सवाल किया कि बिहार में का बा, यानी कि आप ये मानते हैं कि अभी भी कोई बदलाव नहीं हुआ है, अभी कई सारे ऐसे सिचुएशन है जहां पर सरकार अच्छे से काम कर सकती थी, डीलिंग अच्छा हो सकता था, नहीं हुआ, समस्याएं आज जस की तस है।
हम्म। हम्म।
अब बीजेपी अभी आपको शाबाशी दे रही है,
हम्म। हम्म। अच्छा। <laughs> अच्छा, अच्छा, अच्छा। हाँ।
तो इसको आप कैसे देखती हैं? वही बीजेपी जो कल को आपको ट्रोल कर रही थी, आज शाबाशी दे रही है।
देखिए देखिए, मुझे न बीजेपी की शाबाशी चाहिए, न आरजेडी की, न सपा, न जेडीयू या फिर जितनी भी पॉलिटिकल पार्टियां हैं, मुझे किसी की भी शाबाशी नहीं चाहिए। मुझे शाबाशी चाहिए जनता का, ठीक है। और इन लोगों का कोई दीन ईमान नहीं है, ये सब एक ही थाली के चट्टे बट्टे। आपके भी चैनलों पे आते होंगे, एकदम कुत्ते बिल्लियों जैसे लड़ते, तू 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 मैं मैं करते हैं, फिर जाकर के 5 स्टार में एक साथ डिनर करते हैं। तो ये, ये बात मैं जानती हूँ। और ये सच में जनता के हितैषी नहीं है, ये बस अपनी कुर्सी के हितैषी हैं, इनको सच में फ़र्क नहीं पड़ता है, ठीक है। तो इनसे मुझे बहुत फ़र्क नहीं पड़ता कि फलाने बहुत शाबाशी दे, तो मुझे आपका शाबाशी चाहिए ही नहीं। मुझे पता है कि आप हो क्या, जब तक आप विपक्ष में हो आपको खूब अच्छे लगेंगे मेरे गीत। जब कहती हूँ ना मैं, मुझे लगता है एक वो नेटफ्लिक्स पे एक वो है वेब सीरीज है जिसमें मैंने भी काम किया हुआ है, खाकी द बिहार डायरीज।
खा के, यस,
उसमें एक डायलॉग है कि सरकारों को ईमानदार लोग तो पसंद हैं, बस वो अपने राजकाज में नहीं पसंद है। तो मैं तो पसंद हूँ, बशर्ते वहाँ पे सत्ता में वो नहीं होने चाहिए, विपक्ष में अगर हों तो उन्हें मेरे गाने अच्छे लगते हैं। तो ये बात है, मुझे किसी की शाबाशी नहीं चाहिए। जनता मेरे को बहुत सारा प्रेम दे रही है, बहुत सारा प्यार दे रही है, मुझे वही काफ़ी है। मुझे और
बिल्कुल, पॉलिटिकल राय आपकी बहुत क्लियर होती है और जनता का सपोर्ट भी आपको मिल रहा है। लेकिन इन सब के बीच, क्योंकि आपने फिर से सवाल उठाया है, पहले भी सवाल उठाया था, बिहार में कोई विकल्प अभी नजर आता है क्या? बिहारी होने के नाते ये पूछ रही हूँ।
नहीं, देखिए, कई बार हमें ये लगता है कि चीज़ें बड़ी सही हो जाएंगी क्या। अभी जैसे अ, 2020 के विधानसभा में हमें कुछ चीज़ें बड़ी अच्छी लग रही थी, मैं नाम किसी का भी नहीं लूँगी, मैं बचती ही हूँ।
हम्म,
फिर बाद हाँ, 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 नौकरी का वादा, मैं ये कर दूंगा, मैं वो कर दूंगा, आप मुझे वोट दो।
नहीं, वो क्लियर है, नौकरी का वादा जो किया
और इसके बाद फिर आप देख ही रही हैं किस तरीके से चीज़ें एकदम से बदल जाती हैं। तो मैं ना, ये नेता लोग जो होते हैं ना, वो कहते हैं देखो मैं हूँ नेता आदमी, मुझे भरोसा मत कर लेना, दूंगा तो कभी ना कभी धोखा ही मैं, है ना। तो फिर पता चलता है किसी का ये बयान वायरल हो रहा है, किसी का वो बयान, कुछ भी स्टेटमेंट आप दिए फिर रहे हैं। अरे भैया, हम जैसे लोग अगर आप पे भरोसा कर रहे हैं तो आप सच में उस पर खरे उतरो ना। पता चल रहा है कोई कहीं कुछ बयान दे रहे हैं, कहीं कुछ बयान दे रहे हैं, है ना। तो पता नहीं, अभी तो मुझे बहुत कुछ ऐसे समझ में नहीं आ रहा है। और ये लग रहा है कि आ, क्या बोलेंगे उसको, लोग वादे तो करते हैं, फिर इसके फिर वादे का क्या, मुकर जाते हैं।
वादे का क्या? नेहा, एक पर्सनल सवाल आप इसको कह सकती हैं, क्योंकि आप एक इंसान हैं, तो इंसान होने के नाते ये सवाल मैं पूछ रही हूँ।
हम्म।
नोटिस मिल गया जब आपने सरकार के खिलाफ गाना गया, गाया, अपनी बातें रखी, बात रखने का अधिकार है, फिर भी नोटिस मिल गया।
हम्म। हम्म।
उसके बाद आपकी पति हिमांशु की नौकरी चली गई, वो दौर कैसा रहा आपके लिए, कैसे ओवरकम आप कर पाई उस समय?
हम्म, हम्म।
नहीं, देखिए वो दौर लगातार चला ही आ रहा है। दिल्ली जैसे महानगर में सरवाइव कर पाना इतना आसान थोड़ी है। आपको बहुत सब कुछ के लिए, मतलब मुझे यहाँ पे लगता है बस सांस लेने का किराया नहीं देना पड़ रहा है। एक वो भी टाइम आ जाएगा जहाँ पे दिल्ली बम्बई जैसे शहरों में सांस लें कि ना लें उसका भी किराया लगे, हर चीज़ का आपको किराया देना पड़ता है, ठीक है। तो मेरे पति की एक छोटी सी जॉब थी दृष्टि में, जैसा कि आप सबको पता ही है। तो मुझे नोटिस मिलता है और मैं तो देख रही हूँ गलत बयानबाजी भी लोग कर रहे हैं उस संस्था की तरफ से कि नहीं पहले इस्तीफ़ा दे दिया गया, इस्तीफ़ा मांगा गया, फिर नोटिस आया, जबकि सच्चाई ये है, मैं झूठ नहीं बोलती हूँ बिल्कुल भी। मेरे पति को एग्जैक्ट डेट तो नहीं याद आ रहा है, 19-20 ऐसे ही कुछ, पहले नोटिस आता है, फिर 2 दिन बाद इस्तीफ़ा मांगा जाता है। तो मुझे सच में ये लगता है कि ये महज एक संयोग नहीं है। तो हो गया, पर ठीक है यार, मैं बहुत स्वाभिमानी लड़की हूँ, मैं बिहार की लड़की हूँ, मुझे इतना पता है कि मैं ऐसे नहीं आ जाऊँगी, है मेरा क्या होगा। मैं बहुत स्वाभिमानी लड़की हूँ, मुझे पता है कि अगर मेरे अंदर काबिलियत है तो मैं नून रोटी भी खा करके जी लूँगी, किसी के सामने हाथ नहीं पसारूंगी कि हाय, देखा भी होगा मेरी आदत नहीं है बहुत रोने की, हाय मेरा तो घर लुट गया।
नहीं, लेकिन वो तस्वीर हमने देखी जब आप हॉस्पिटल में गई, आप काफ़ी बीमार हो गई थी, तो जनता ये जानना चाह रही थी कि नेहा सिंह राठौर जो कि सरकार के खिलाफ बोल रही है हमारे साथ, क्योंकि विपक्ष की आवाज़ आप हैं, आपको कहते भी हैं, असर भी होता है आपकी बातों का।
अच्छा उस, हाँ नहीं नहीं उसका भी मैं बता रही हूँ। हम्म।
उस समय जनता ये जानना चाहती थी कि मतलब कैसे आप ओवरकम कर पा रही हैं, कैसे आप उस सिचुएशन को हैंडल कर पा रही हैं।
हम्म।
वाकई वो ऐसा सिचुएशन है जब आप चारों तरफ से घिर गए हैं और आपको बच के निकलना है।
हम्म हम्म। हम्म, ये एकदम सही बात है। हाँ सही, सा, सारी तरफ से आपके जो रास्ते हैं वो बंद कर दिए गए, ये एकदम सही बात है। हुआ क्या, अचानक से मुझे ये भी खबर मिली कि नोटिस आ गया, प्रॉपर पुलिस, आपको पता है, एक तो पहले नई नई मेरी शादी हुई है, मैं गांव देहात की लड़की हूँ और मेरे ससुर के पास पूरा जीप भर के कानपुर पुलिस की टीम पहुँच गई। गाँव समाज वाले, ओ आए दिन 4 दिन नहीं हुआ इसको, 4 दिन शादी को नहीं हुआ, पुलिस दरोगा उतार रही है, कोर्ट कचहरी करा रही है। गाँव में लोग ऐसी बातें बनाते हैं, उनको जानना भी नहीं है कि असल मुद्दा है क्या, बस उनको ये कहना रहता है अरे ये तो है ही ऐसी, ठीक वो किया। इसके बाद फिर मैं जिस सोसाइटी में रहती हूँ वहाँ के जो प्रेसिडेंट हैं जहाँ पे दिल्ली में, वो भी लगे कहने कौन है, सारे लोग जब ये पुली, पूरी पुलिस टीम आ गई ना, सब लोग मुझे संदिग्ध की नज़र से देख रहे हैं, पता नहीं आपस में लोग कुछ चोर उचक्का टाइप के लोग रहते होंगे इस वाले कमरे, इस वाले फ्लैट नंबर में, मतलब सब वहाँ पे सब्जी बेचने वाला गार्ड तक मुझे ऐसे, मैं दो, दो चार दिन तक ये होता रहा। मैं बाहर निकल रही हूँ, मैं सच में स्ट्रेस में आ गई थी, एकदम सही बात। मैं कहा हिमांशु ये क्या हो रहा है, हम बाहर निकल रहे बात बना रहे हैं चार लोग, अरे इसी के ऊपर पुलिस आई थी, तभी तभी है ना आवाज़ में, पता नहीं वो क्या बात कर रहे हैं, पता नहीं वो क्या सोच रहे हैं। कुछ लोगों ने, वहाँ के जो एक्स प्रेसिडेंट है उन्होंने ये तक कह दिया कि इन लोगों को निकालो, आपने तो मुझे मेरा ये हाल किया था। सच में उन्होंने किया कि ये सोसाइटी में रहने लायक लोग नहीं है, बताओ पुलिस वुलिस आ गई थी। मैंने कहा अंकल आप मामला पूरा जानते भी हो क्या हुआ है, आप ऐसे कैसे निकाल सकते हो? ये तक भी बात होने लगी थी, इनको निकालो, ये लोग तो बहुत बहुत ऐसे लोग हैं, बहुत वैसे लोग हैं। तो आपने तो ये सच सच बात है, स्ट्रेस में आ जाता है आदमी। इसके बाद फिर पता चला कि हिमांशु को नौकरी से रिजाइन मांग लिया गया। ये एकदम सच बात है। और पहले से भी मेरा तबीयत थोड़ा सा डाउन था इन सब चीज़ों को लेकर के, और थोड़ा और हो गया फिर।
नहीं तो घर वालों ने ये कहा कि अब ऐसे सवाल मत पूछो।
हाँ, मेरी मम्मी में अब देखिए क्या हो जाता है ना, हमसे बहुत सारे लोग जुड़े हैं। मेरी माताजी को मेरी बहुत फ़िक्र होती है। मेरी माताजी सच में बीमार हो गई, तो वो बीपी की पेशेंट है, उनका बीपी काफ़ी बढ़ गया था, वो वो हॉस्पिटल चली गई। मेरी मम मेरी बड़ा पर्सनल बात है, कभी-कभी लगता है क्या शेयर करूँ, लेकिन फिर मेरी मौसी कॉल करती हैं कि बेटा मम्मी बहुत बीमार हो गई है, मम्मी बीमार हो गई हैं।
हम्म, हम्म।
अब ये सुन के तो मुझे लगा कि
छोड़ ही देना चाहिए।
नहीं, छोड़ ही देना चाहिए, नहीं बिल छोड़ना तो किसी भी हाल में नहीं है, ये तो छोड़ना ही नहीं। मुझे लगा कि ओहो मेरा भी दिमाग नहीं काम कर रहा है, क्योंकि मम्मी बीमार हो जाती है ना तो मुझे बड़ी चिंता बढ़ जाती है। फिर उधर मेरे ससुर जी को भी टेंशन, बेटा क्या हुआ क्या हुआ, क्योंकि दूर से चीज़ें और हवा लगती है ना, ऐसे तो लगता है कि हाँ मैनेज कर लेंगे। पापा मम्मी को बताना बड़ा आसान नहीं है। पुलिस आई थी तो बहुत बड़ी बात, मेरी मम्मी को तो ये लग रहा था कि अब तो ये जेल चली जाएगी, जेल में तो चूहे होते हैं, इसको चूहे काट देंगे। अब मम्मी लोगों का अलग टेंशन रहता है, ये सब भी होता है। उन लोगों के बड़े क्यूट क्यूट से टेंशन होते हैं।
नहीं, लेकिन नेहा ने उसके बाद भी हार नहीं माना, बल्कि अ, मैंने देखा कि मंच से आपने सीधे बोला था पुलिस को, यूपी पुलिस को, और बोला था कि अभी हथकड़ी लगा के ले जाओ।
मैं हार हाँ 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 हाँ, क्योंकि मैंने कुछ गलत किया ही नहीं है। मैं आज भी कहती हूँ कि अगर मैंने कुछ गलत कर दिया है ना तो पता है मैं कैसी लड़की हूँ, मैं आपके सामने आऊँगी और सरेंडर कर दूंगी कि भाई मुझसे गलती हो गई है और अनजाने में गलती हुई है, मुझे हथकड़ी लगा दो।
नहीं, उसके बाद तो मुझे लगता है आपने संविधान भी पढ़ा दिया था।
हाँ, मैंने संविधान के गीत लिखे हुए हैं भाई, जो जो मेरा मौलिक अधिकार है, जो संविधान जो है मुझे आज़ादी देता है लिखने, पढ़ने, बोलने, रहने, घूमने, फिरने, सबकी मंदिर जाने, मस्जिद जाने, बहुत सारे अधिकार हैं उसमें। तो आप कैसे मुझे रोक सकते हैं कुछ भी बोलने से? तो यूपी पुलिस थी और एंकर साहब मुझे प्रोवोक कर रहे थे। मैं बीमार थी, मैं हाथ में ये सब लगा होगा कि गई थी, और मैं इसलिए ही गई थी ताकि लोगों को ये ना लगे कि मैं भाग रही हूँ। मैं यहाँ दिल्ली से लखनऊ गई, मैं सच में बीमार थी, मैं ना वहाँ एयरपोर्ट में व्हील चेयर होती है ना, मैं उस पर बैठ के गई हूँ। ये एकदम सच बात है, वो तो किसी को नहीं पता है उसके पीछे मैंने कित, कितना मेहनत की। नहीं, मैं जाऊंगी और मैं अपनी बात रखूंगी। और बीमार हूँ मैं, मुझे वो सहानुभूति चाहिए भी नहीं, और मैंने बताया भी कि मुझे नहीं चाहिए सहानुभूति, और वो मुझे प्रोवोक कर रहे हैं, आप तो पॉपुलैरिटी के लिए सब कर रही हैं, अब तो ये, अब तो वो।
नहीं, वो ये तो आरोप लगते हैं, तो बस सिंपल सा आंसर देना है, क्योंकि आपका अधिकार वहाँ पे आंसर देने का।
नहीं, आप अगर वो इंटरव्यू देखी होंगी तो आपको सच में पता लग जाएगा कि एक रिपोर्टर के तौर पे उनको ऐसे बात मुझसे नहीं करनी चाहिए, वो मुझे प्रोवोक कर रहे थे।
नहीं, लेकिन एक आरोप लगते हैं नेहा आप पे कि जब चुनाव आते हैं तो आप ऐसे अ, काबा करके सवाल उठाते हैं।
नहीं तो आप ये कह रहे यही तो बात है, यही तो मैं कहती हूँ कि आप लोग होमवर्क नहीं करते हो।
मैं लगातार ढाई तीन सालों से दो तीन दिन पे कुछ ना कुछ जरूर क्रिएट करती हूँ। अब आप मुझे बताओ कि बेरोजगार बानी साहेब रोजगार मांगिला, इस गाने पे आपने क्यों नहीं मुझसे सवाल कभी किया? आप नहीं, आप, आप नहीं, आप मीडिया के लोग सिर्फ बिहार में का बा और यूपी में का बा की चर्चा कर देते हैं, ये एकदम सही बात है।
बिल्कुल किया था, आपसे पूछा था मैंने।
इसका मतलब ये नहीं कि मैं वही गा रही हूँ, मैं और भी बहुत सारे गीत गा रही हूँ। आप लो-, आप लोग उस पर मुझसे सवाल कर लो तो मुझे लगेगा कि हाँ लोगों को और पता चलेगा ना, क्योंकि लोगों को तो वही बात पता चलता है जो मीडिया में उठता है।
नहीं, वाकई।
लोगों को लगा कि नहीं ये तो यूपी में का बा बिहार में का बा ही गाती, जबकि मैंने कंटिन्यूअसली बहुत सारे गीत लिखे और गाए हुए हैं। केंद्र सरकार से सवाल पूछ रही हूँ, बहुत सारे सवाल होते हैं मेरे गीतों में, है ना। वो सिर्फ मनोरंजक गीत नहीं होता है, बल्कि मनोरंजक गीत तो होता ही नहीं है, वो सवाल पूछने वाले गीत होते हैं। तो ये एकदम सच बात है, वहाँ पे बहुत सारी पुलिस की टीम थी। मैंने कहा भाई गलती किया है तो मैं आपके शहर में आई हूँ, आप मेरे सामने लगा दो हथकड़ी, मैं चली जाऊँगी, पर नैतिक बल तो होना चाहिए। किस आधार पे मुझे आप गिरफ्तार कर लोगे? मैं कोई भांग के नशे में थोड़ी गीत लिखती हूँ कि मुझे पता ही नहीं मैंने क्या लिख दिया। मैं पूरे होशो हवास में गीत लिखती हूँ, मुझे पता है कि मैं क्या कर रही हूँ, तो इस, इसमें कोई बात नहीं है।
तो ये सारे ऐसे सवाल थे जो अभी इर्द गिर्द मंडरा रहे हैं आपके नए गाने से। लेकिन एक और सवाल ये आ रहा है, आईपीएल आपने देखा होगा, इस वक्त भोजपुरी कमेंट्री की काफ़ी चर्चा हो रही है, क्रेज़ भी है, लोग देख भी रहे हैं, लेकिन ट्रोल भी कर रहे हैं, क्योंकि भाषा जिस तरीके से वहाँ पर दिखाई जा रही है, बोली जा रही है, वो भाषा उतनी मिठास नहीं दिख रही जितनी भोजपुरी में है।
हम्म। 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 हम्म, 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 हम्म।
आपको क्या लगता है?
बिल्कुल, मैंने भी भोजपुरी में कमेंट्री सुना और मैं तो, मुझे अभी भी याद है 9-10 बज रहे थे रात के, मैं और अ, हिमांशु जो है कुछ ऐसे देख रहे थे। मैं पूरा एक घंटे तक मेरा दिमाग एकदम ख़राब था कि इन, इनकी हिम्मत कैसे हुई, ये भोजपुरी को इस, इस तरीके से कैसे जो है प्रस्तुत कर सकते हैं। बहुत सारे लोग जुड़े हुए हैं। सबसे पहले इन्होंने क्या किया, भोजपुरी गाने के माध्यम से भोजपुरी की बोटियां नोची, ठीक है। इनको एकदम वो लहकटों वाले स्टाइल में, एकदम लफंगों वाले स्टाइल में, जैसे नहीं एक होता है कि अरे तो आइटम बॉम्ब लागता, गेनवा तो लागता कि गनगना के पता नहीं क्या फुलझड़ी टाइप कुछ इस तरीके से उसको बताना। फिर ऐसे कि अ, अ, क्या गर्दा उड़ा दे ही गेनवा, धुनिया धोवता। पहले तो आपने भोजपुरी गीतों में ये सब किया, लहंगा उठा दे रिमोट से, कुर्ती के टूटल बा बटमिया, और फिर वही जो है भाषा जा कर के वहाँ पे कमेंट्री कर रहे हो आप। मैंने तो देखा, बहुत मुझे दुख हुआ। और मैं उन लोगों से भी मैं सवाल पूछना चाहती हूँ कि जो बड़ा कहते हैं कि मैं भोजपुरी का हितैषी हूँ, मैं ये हूँ, कहाँ हो भाई आप लोग? आप लोगों को दिखाई नहीं दे रहा है कि सत्ता की चाटुकारिता से फुर्सत नहीं मिल रहा है आपको? नहीं बोल पा रहे हो क्या आप? बोलो कि आप हमारी भोजपुरी ये नहीं है जो ये बता रहे हैं लफंगे लहकट टाइप की भाषा में कि गेनवा तो ऐसे उड़ गई तो गेनवा ऐसे उड़ गई तो एटम बॉम्ब लागता, फुलझड़ी लागता हो, ये तो रिमोट लागता, अरे मसाले की दुकान है, कुछ भी आप बता रहे हो।
नहीं, अब तो कमेंट्री में भोजपुरी एक्टर्स की भी एंट्री हो रही है, एक्ट्रेस भी आ रहे हैं।
इन उनकी जिनको भोजपुरी आती ही नहीं है, उनकी एंट्री हो रही है जिनको भोजपुरी नहीं आती है। भोजपुरी उनसे, उनसे दो लाइन भोजपुरी बुलवा लीजिए, वो भोजपुरी बोलते हैं।
लफंगे टाइप के लोग हैं।
चलिए बिल्कुल, अ, इन तमाम सवालों का जवाब देने के लिए, बखूबी जवाब देने के लिए बहुत शुक्रिया। हमारे साथ तो हमारे सहयोगी आशीष भी जुड़े हैं। आशीष।
सवाल शुरू करते हैं नेहा, पॉलिटिकल सवाल आपसे पूछे गए, आपने एक बार फिर से बिहार में काबा गाया। सरकारों की तुलना होती है और आपने कहा मतलब हर सरकार की तरफ से कुछ ना कुछ दबाव होता है। दोनों सरकारों में अगर नंबर देना होगा, मैं किसी कांग्रेस और बीजेपी की बात नहीं कर रहा हूँ या आरजेडी जेडीयू की बात नहीं कर रहा हूँ, एक कंफर्टेबल जोन तो होता है कलाकार के लिए।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, हम्म,
बहुत ऐसे लोग सत्ता में आए जिन्होंने खुद अपनी आलोचना को स्वीकार किया, उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। नेहा कंफर्ट फील करती हैं जब बिहार में का बा पार्ट 2 गाती हैं तब अभी कंफर्ट फील कर रही हैं या फिर जब जैसे आपको नोटिस थमा दिया गया, बिहार में ऐसा कोई सिचुएशन नहीं आया।
हम्म, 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 हम्म,
अब फिर सवालों पर आते हैं, सरकार के कंपैरिजन में आप नंबर किसे ज़्यादा देना चाहेंगे?
देखिए, ऐसे तो मैं बहुत कंफ्यूज हो जाऊंगी और एक कलाकार होने के नाते, क्योंकि मैं पार्टी वार्टी की कोई प्रवक्ता तो हूँ ही नहीं, हूँ ही नहीं कि इस पार्टी का झंडा लेके बोलूँ ये पार्टी जिंदाबाद। एक कलाकार होने के नाते मैं इस सवाल का सटीक जवाब नहीं दे पाऊंगी और इस सवाल का जवाब देने से मैं बचूंगी। फिर भी मैं ये कहना चाहूँगी कि दो खराब पार्टियों में से किसी एक पार्टी को ही चुनना रहता है लोगों को।
हाँ, नहीं, यही सवाल मेरा यही था, चूँकि एक तरफ आपको नोटिस थमा दिया जाता है और आप परेशान भी होती हैं जैसा कि आपने बताया, दूसरी तरफ से ऐसी कोई परेशानी वाली बात अब तक नहीं निकल करके सामने आए, बावजूद इसके चुनौतियां रहीं आपके लिए, जैसे आप बता रही हैं कि मंच पे वो सिचुएशन हुआ। आज।
देखिए, एक बात मैं बोलूं, अगर कोई, अगर बिहार सरकार मुझे नोटिस नहीं भेजती है या बिहार सरकार मुझ पे एफआईआर नहीं करती तो वो मुझ पे कोई एहसान नहीं कर रही है।
हम्म। हम्म।
सबसे पहले तो ये हमें समझने की ज़रूरत है, ठीक है।
हम्म।
और जिन्होंने मेरे को नोटिस भेजा, आपको पता है वो इलीगल नोटिस था और उन्होंने हमारे साथ बदमाशी किया। तो बस यही बात हुआ कि इलीगल नोटिस था।
अच्छा, वो नोटिस इलीगल था, कैसे जरा विस्तार से बताइए।
हाँ, मैं बिल्कुल विस्तार से बता रही हूँ। सबसे पहले तो आप ये समझिए, मुझे बहुत कानून की जानकारी नहीं है, लेकिन मार्क मेरे वकील ने बताया और मार्कंडे काटजू सर का आप नाम सभी जानते होंगे, चलाया भी था ना, मैंने देखा था।
हम्म। नहीं, आपके वकील ने बताया होगा। हाँ। नहीं, हमने वो Bihar Tak पे चलाया भी है। हम्म।
वो कहते हैं कि दरोगा अनपढ़ था क्या, तुमको कैसे नोटिस देने चला आया? कानपुर देहात से आप दिल्ली कैसे चले आ, आ, आ सकते हैं? वो तो मेरा थाना क्षेत्र भी नहीं है, है ना। दिल्ली दिल्ली एकदम ही अलग हो गया, कानपुर अलग हो गया, आप मुझे लेकर के चले आए नोटिस। दूसरी चीज़ एक होती है धारा 160 सीआरपीसी, वो बिना एफआईआर दर्ज किए आप किसी के ऊपर नहीं लागू कर सकते हैं। तो मेरे ऊपर जब कोई एफआईआर दर्ज ही नहीं हुआ है तो आप ये नोटिस लेकर के चले कैसे आए? और नोटिस देख करके भी लग रहा था कि कहीं से कॉपी पेस्ट करके ऐसे प्रिंट करवा के आ, मेरे को चिपका दिया गया है, और वो इलीगल था। तो आगे लोग मुझसे पूछते हैं कि आगे क्या हुआ, मैंने कहा कुछ नहीं हुआ, नोटिस का जवाब दे दिया, बात खत्म, कुछ हुआ ही नहीं, मामला फिनिश हो गया, क्योंकि मामले में कोई दम ही नहीं था।
तो मामला फिनिश हो गया उसके बाद।
मैंने कोई अपराध थोड़े ही किया था।
है ना?
बिल्कुल।
बस एक गीत गा दिया, उसके बल पे आपने नोटिस भेज दिया। तो अब बिहार सरकार जो है, अब ये वो कहे या फिर मैं देख भी रही हूँ इनके प्रवक्ता लोग आपस में लड़ भी रहे हैं, अरे तुमने तो नोटिस भेज दिया, मैंने तो नोटिस नहीं भेजा। अरे भैया एहसान कर दिया क्या ये आप?
नहीं, ऐसा नहीं है, लोग का कलाकार का ये निश्चित रूप से काम ही होता है सत्ता से सवाल करना, और आप बखूबी कर रही हैं। सवाल ये है, वापस बिहार पे चलते हैं। आप तमाम सरकारों को आपने देखा, तीस साल पे आप लगातार सवाल उठा रही हैं। अ, आप कोई बदलाव, जैसे सब कोई बदलाव चाहता है, नेहा सिंह राठौर सबसे बड़ा बदलाव और राजनीतिक विकल्प के रूप में कई सारी चीज़ें जब अ, खड़ी हो रही हैं, जैसे आप देखेंगे प्रशांत भी यात्रा पर हैं, अ, कई सारे विकल्प, और जनता ये हमेशा मान के चलती है राजनीति में कुछ विकल्प ही नहीं होता, भले एक लंबा प्रोसेस हो जाता है कि तीस साल गुजर गया, चालीस साल गुजर गया, सत्ता बदलती है।
हम्म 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 हम्म
आपको लगता है कि अगर वो विकल्प अ, नेहा सिंह राठौर से पूछा जाए कि वो क्या होना चाहिए बिहार में, राजनीतिक सवाल से अलग चलिए ये बता दीजिए कि सबसे पहला बदलाव आप क्या देखना चाहती हैं बिहार में?
हम्म हम्म सबसे पहला बदलाव मैं पता है क्या देखना चाहती हूँ?
हम्म।
मैं चाहती हूँ कि ये जो Bihar Tak का स्टूडियो है वो पटना में जाए। ये पहला का पटना में है ना, तो मैं पटना में इंटरव्यू दूँ, मैं भी पटना में रहूँ, आप भी पटना में ही रहें, हमें मुखर्जी नगर ना रहना पड़े, हमें दिल्ली ना रहना पड़े।
नहीं, वो पटना में भी है हमारा स्टूडियो। तो इस पे एक क्षेत्रवाद का आरोप भी लग सकता है, मतलब ऐसा लोग
नहीं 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 नहीं, लग सकता है, लगने दीजिए। मुझे लोग कहते हैं कि खाली तुम भोजपुरी ही बोलती हो, मैं मुझे मैं कहती हूँ मुझे भोजपुरी ही आती है तो मैं कौन सी भाषा बोल लूँ?
हम्म।
लोग कहते हैं तुम हिंदी गाने नहीं गाते, मैंने कहा हिंदी में कंफर्टेबल नहीं हूँ। और मेरी पहली भाषा जिसमें मैंने पहली बार मम्मी पापा और सब कुछ सबको बोलना सीखा, वो मेरी भाषा भोजपुरी है। तो जाहिर सी बात है भोजपुरी के लिए ज़्यादा सॉफ्ट कॉर्नर है मेरे दिल में। आप कह दो।
अच्छा, आपने आलोचकों को नेहा सिंह राठौर आपने एक जवाब भी दिया, चूंकि एक लंबे समय से ये दबाव था कि बिहार से सवाल नहीं करती हैं नेहा सिंह राठौर, सोशल मीडिया पे ये सवाल तैर रहे थे, क्या लगता है इस गाने से आपने आलोचकों को जवाब दे दिया?
हम्म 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 हम्म। देखिए, मैं किसी को खुश करने, नाराज करने, किसी के सवाल का जवाब देने निकल, वही मैं बता रही हूँ कि मैं किसी के सवाल का जवाब देने नहीं निकली हूँ, मैं अपना सवाल करने आई हूँ सरकारों से, है ना।
नहीं, उन आलोचकों आलोचकों की बात करती हूँ।
मैंने कोई जवाब नहीं दिया। जवाब की बात रही तो मैं तो बहुत पहले ही कह चुकी हूँ, 2020 में ही 15 साल चच्चा रह 15 साल पप्पा। अरे भैया, आप कान थोड़ा खोट निकालिए और सुनिए कि नेहा कह क्या रही है, उसके गाने सुनिए, फिर जाकर के कोई सवाल जवाब आप करिए। मैं लोगों की बात कर रही हूँ जो मेरी आलोचना करते हैं। बहुत सारे लोग हैं जो सच में मुझे बहुत प्रेम करते हैं, बहुत उन्हीं के सपोर्ट के बदौलत मैं खड़ी भी हूँ, एक वहीं से कॉन्फिडेंस भी आता है। तो ये दो चार जो लोग हैं उनका उन, उनका बस एक सूत्री कार्यक्रम है, बस कॉपी करके पेस्ट कर देना गाली, ठीक है, वो वही कर रहे हैं मेरे वाले मामले में भी।
नहीं, लेकिन आपके सपोर्टर भी अ, कफ, काफ़ी ज़्यादा हैं, चाहने वाले लोग ज़्यादा हैं, तो तभी आप इस मुकाम पे पहुंची भी हैं, लोगों का प्यार भी मिला। एक बार फिर से वापस आते हैं भाषा के सवाल पे, चूंकि तमाम सवाल आपसे पूछे गए, Bhojpuri Commentary पे आपने अ, सवाल उठाया, क्या आपको कोई अप्रोच किया, चूंकि आप तो अच्छा भोजपुरी बोलती है?
हम्म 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 नहीं, हमरा के केहू ना अप्रोच कैलस। और अच्छा उ जगह भोजपुरी बोले वालन के नहीं, उ जगह उहे लफंगा लहकट वाला भाषा के ही <laughs> बोले वालन के ही बुलावल जाई। हमरा के आज तक और अब तक केहू अप्रोच नइखे कैले। हो सकेला कि हमार भोजपुरी उ जगह काम ना करी, काहे कि हम तो ऐसे बोलब जैसे रउआ से बतिया रहल बानी। अब तो उमलांगा रिमोट से उठावे वाला चाहे गेनवा गर्दा उड़ाई, ये तो फुलझड़ी लागता, ये तो आइटम बम लागता, ये तो हम बोल नहीं पाएंगे। तो यहाँ पे वहाँ पे उन्हीं लोगों को बुलाया जाएगा जो इतना।
तो इसका कोई मलाल है आपको, चूंकि जिस भाषा के स्तर पे जिस
हाँ बिल्कुल है, बहुत ज़्यादा है, क्योंकि मुझे भोजपुरी आती है। आपको पता है कई बार क्या होता है ना, लोग कहते हैं भोजपुरी का ये गाना बड़ा अच्छा है, जो भोजपुरी नहीं समझते हैं। मैं कहती हूँ आप इसको समझते कितना है, आपको तो बस ढिचुक ढिचुक वो बीट है, बस उस पर कमर हिला देते हैं, आप समझते भी कहना क्या चाह रहा है लेखक और गायक। तो मुझे क्योंकि भोजपुरी बहुत अच्छे से समझ में आती है, उसका वो डबल मीनिंग वाला, तो मुझे पता लग जाता है कि ये आदमी यहाँ पे क्या बोलना चाह रहा है, यहाँ पे क्या कहना चाह रहा है। सबसे पहले इन लोगों ने भोजपुरी गीत के माध्यम से भोजपुरी का छीछा लेदर किया, वही तो हर लहंगा उठा दे रिमोट से तो चोलिया के हूँ करा जी, वही चीज़ हऊ देखा हो बलवा पर धनवा के रहर में जाता, अरे हई देखो हो हेहर ले उड़ल होहर गए, क्या है यार, आती भी है आपको कमेंट्री करना, आप कुछ भी बोले जा रहे हो।
हम्म।
और वही आप इंग्लिश का देख लीजिए, हिंदी का देख लीजिए, वो कितना आराम से एक एक बात बताते हैं कि हाँ ये गेंद यहाँ से यहाँ गई, यहाँ से यहाँ गई, चौका छक्का जो भी है ना।
हम्म।
और इन लोगों का बस वही घिसा पीटा, गेंदवा उड़ गई, छपरा जाए, छपरा कहाँ से चला जाएगा यार, उस स्टेडियम में छपरा कहाँ से चला जाएगा, आरा गई, वो आरा छपरा कैसे चला जाएगा, वो बाउंड्री के पार जा सकता है, इस पार आ सकता है, ये आरा छपरा थोड़ी जा सकता है।
ठीक है। आखिरी सवाल, आखिरी सवाल नेहा जी, फिर राजनीतिक सवाल पे आते हैं।
हम्म, हम्म,
और आखिरी सवाल ये होगा, 2024 और 2025 का चुनाव होने वाला बिहार में, अ, विधानसभा का और देश में लोकसभा का, नेहा सिंह राठौर क्या नया गाने वाली हैं?
हम्म, हम्म, हम्म,
और सबसे ज़्यादा तंज, अ, मतलब सत्ता से सवाल चूंकि आप पूछती हैं, तो बिहार में ये चुनौतियां रहेंगी, अ, कि आपको तेजस्वी और नीतीश से सवाल पूछना है और केंद्र में नरेंद्र मोदी से सवाल पूछना।
हम्म। चुनौती नहीं रहेगी मेरे लिए, कौन सी चुनौती है?
नहीं, नहीं, मतलब जो आपके आलोचक हैं इस तरह की बात कहते हैं, तो आगे क्या कुछ इस तरह का है कि अगली लिखेंगी, आगे गाएंगी, फिर से कुछ नया सुनने को, को मिलेगा आपके चाहने वालों को, दर्शकों?
हम्म, हम्म, हाँ, नया सुनने को मिलेगा और कुछ भी ऐसा नहीं कि मेरा विचारधारा बदल जाएगा, ऐसा नहीं होगा। एकदम नया नया गीत सुनने को मिलेगा और सत्ता से सवाल करते हुए ही गीत आपको सुनने मिलेंगे, उसमें नहीं कोई बदलाव आ जाएगा कि नहीं नहीं अब तो नेहा ऐसी बोलेगी, उससे डर गई, ऐसे बोल-, बिल्कुल नहीं यार, आपको लगता है मैं डरती हूँ?
एक सप्लीमेंट्री सवाल भी चूंकि इससे जुड़ा हुआ मन में आ रहा था, अ, राजनीति से परहेज नहीं होना चाहिए, जो भी राजनीति शास्त्र के, अ, लोग हैं और समझते हैं जिस चीज़ को, राजनीति हमारे जीवन का हिस्सा है।
हम्म, हम्म, हम्म,
नेहा सिंह राठौर को अगर राजनीति में आने का मौका मिला तो वो साल कौन सा होगा?
हम्म, हम्म। अरे भैया कल का भरोसा नहीं, अब साल की बात कर दिए। मैं बस नहीं, देखिए मैं वही बता रही हूँ, अभी तक कोई मेरा प्लान नहीं है और मुझे भोजपुरी के लिए सच में काम करना है, क्योंकि बड़ा दुख होता है, आपने कहा ना मलाल होता है, हाँ सच में बहुत दुख होता है कि लगता है कि काश हम कुछ कर पाते, काश मेरे हाथ में कुछ होता तो वहाँ से चेंज कुछ कर पाते, पर ठीक है कोई बात नहीं, मैं जो कर सकती हूँ, मेरे, अ, हाथ में जो है वो मैं कर रही हूँ।
फिर भी
बाकी पॉलिटिक्स में आने का अभी तक कोई विचार नहीं है।
चलिए, तो ये थी Neha Singh Rathore, Bihar Tak के तमाम सवालों का इन्होंने जवाब दिया।
Thank you so much,
और आपको नेहा सिंह राठौर से ये बातचीत कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और बिहार की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए Bihar Tak. शुक्रिया नेहा।
thank you.